Hello students, मैं प्रयागराज मिश्रा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Target Semester पर। तो ये जो सीरीज चल रही है हम लोगों की पेपर एनालाइज की लखनऊ विश्वविद्यालय की, इसी क्रम में आज हम सेकंड पेपर लाए हैं हिंदी का। जो ऐसा कि आपको पता है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हिंदी के जो सेकंड पेपर है वो भक्तिकालीन हिन्दी काव्य है। तो यहाँ पर बच्चों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग अभी की तैयारी नहीं करें हैं तो जो यहाँ पे पद्यांशों पे फोकस करना है, पद्यांश से आपके काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो पद्यांश आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है और उसके व्याख्या आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयार कर लेनी है सारे पद्यांशों की, ठीक है, जो आपके सिलेबस में है। निर्देश दिए हुए हैं जैसा कि मैंने आपको बताया है। पहला तो आपका तीन घंटे का पेपर होगा, दूसरा आपका यहाँ पे सेवेंटी फाइव मार्क्स यानी कि पचहत्तर नंबर यहाँ पे आप कंटेन करेंगे पूरा पेपर। तो निम्नलिखित में से किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर देना होगा आप लोगों को। दस क्वेश्चन आपको टोटल मिलेंगे, दस में से आपको केवल पांच क्वेश्चंस करने होंगे, ठीक है। और जितने भी यहाँ पे आपके प्रश्न हैं सभी के अंक समान होंगे। समान का मतलब है कि हर एक क्वेश्चन के लिए जो आप अटेम्प्ट करेंगे उसको पंद्रह नंबर मिलेंगे, उसी में से आपका यहाँ पे नंबर दिए जाएंगे। पहला क्वेश्चन आपका पद्यांश पर ही है, जैसा कि मैंने आपको बोला। यहाँ पे ससंदर्भ आपके पद्यांश की व्याख्या करनी है। पहले आपको पढ़ लेना है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। कोई आपको इसी तरह एक पद्यांश दिया होगा जिसकी आपको व्याख्या करनी होगी। ध्यान रखना है, जरूरी नहीं है कि व्याख्या पूछे, लेकिन यहाँ पे व्याख्या दिया है तो क्वेश्चन को बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ना है कि कह क्या रहा है, किस चीज़ की डिमांड कर रहा है क्वेश्चन हमसे। व्याख्या की कह रहा है तो व्याख्या करनी है, ठीक है। और ससंदर्भ व्याख्या करनी है तो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा, ठीक है, ससंदर्भ। और अगर आपको उदाहरण का कहीं जिक्र किया गया है तो आपको उदाहरण भी देना पड़ेगा। इसी के बाद दूसरा पद्यांश है सतन, यही क्वेश्चन जो सेम पहले था कि निम्नलिखित पद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या कीजिए, वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कोई भी पद्यांश उठा सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तीसरा कि निम्नलिखित पद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या कीजिए, ये भी आपका सेम क्वेश्चन है, कहीं से भी कोई यहाँ पे पद्यांश उठाया जा सकता है। चौथा भी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पद्यांश की ससंदर्भ व्याख्या कीजिए। पद्यांश की व्याख्या आपको कहीं से भी कैसे भी करके उठाई जा सकती है, जैसा कि मैंने पहले तीन क्वेश्चन में बताया। अब पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा आपका कि कबीर एक समाज सुधारक कवि थे, इस कथन की सार्थक सार्थकता सिद्ध कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका है। अगला है कि जायसी का वियोग वर्णन हिंदी साहित्य में अद्वितीय है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। सातवां क्वेश्चन है कि सूर के वात्सल्य वर्णन की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। आठवां क्वेश्चन है कि तुलसीदास की भाषा एवं शैली पर प्रकाश डालिए। नौवां क्वेश्चन है कि मीराबाई की भक्ति भावना पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। और दसवां और आखिरी क्वेश्चन है कि सूर में जितनी सहृदयता और भावुकता है उतनी ही चतुरता और वादिकता भी है, इस कथन की सौ उदाहरण विवेचना के। अब यहाँ पे सौ उदाहरण मतलब उदाहरण के साथ आपको व्याख्या करनी है इस क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर पंद्रह मार्क्स दिए गए हैं, यानी कि हर एक क्वेश्चन यहाँ पर कंटेन करता है फिफ्टीन मार्क्स। तो जो क्वेश्चन आप करेंगे उसको फिफ्टीन मार्क्स यहाँ पे कंटेन किया जाएगा, ठीक है। और आपको इन दस क्वेश्चंस में केवल पाँच क्वेश्चंस ही करने हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। किसी भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आपका कोई लेक्चर कंप्लीट नहीं हुआ है तो अगर आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो हमारे इस चैनल पे अवेलेबल, तो आप आकर उसको सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो एंट्रेंस एग्जाम, सॉरी, जो आपका सेमेस्टर एग्जाम है उसकी जो प्रिपरेशन है वो यहाँ पर आप आकर कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।